साधी ब्याह का सीजन शुरू हो चुका है ऐसे में साधी समारों में हुड़दंगियों और दब्रियों की द्वारा हत्याल लहराने के मामले भी बढ़ते जा रहे हैं ताजा मामला गोपाल गंच का है जहां एक युवक तमंचा लेकर डांसर के साथ लिपट कर डांस कर रहा है सिर्प्रे सक्स का तमंचे पे डिसको करते हुए वीडियो वाइरल हो गया है गटना नगर थाना चेतर के जादोपुर रोट की है विराट 24 न्यूज इस वाइरल वीडियो की पुष्टी नहीं करता है ये वीडियो एक साधी समारोह का है और इसमें दिख रहे युवक का नाम करशना कुमार है वो अपने हाथ में तमंचे लेकर नकेवल डांस कर रहा है बलकि डांस के दौरान तमंचे को नर्तकी की ओर कर ट्रिगर पर उंगलियों को भी घुमा रहा है अंदाजा लगाना मुश्किल है कि अगर कहीं उससे तमंचे की ट्रिगर दब जाती तो क्या होता बताया जा रहा है कि हाथ में तमंचा थामे युवक कृष्ण कुमार ने अपने फेस्बुक पेज पर कई तस्पीरे भी शेयर की है इस बार उसने नर्तकी के साथ तमंचे पर डिस्को करते हुए वीडियो शेयर किया है लगातार असल है के साथ फोटो और वीडियो बना कर शोशल मीडिया पर उसे शेयर करने वाला सिर्फ रहा कानून और पुलिस को लगातार चुनावती दे रहा है बावजूद उसके उसको अभी तक पकड़ा नहीं गया है उसके अब तमंचे पर डिस्को करता वीडियो सामने आने के बाद पुलिस की किरकिरी हो रही है सदर S.D.O.P. संजीव कुमार ने इस मामले को गंभीरता से लिया है उन्होंने नगर इंस्पेक्टर ललन कुमार को जांच कारवाई करने के निर्देश दिये है